नमस्ते बच्चों, आज हम कक्षा छह में विज्ञान पढ़ेंगे। कक्षा छह के विज्ञान में हमारा बारह पार्ट कंप्लीट हो गया था। इसके पिछले वीडियो में मैंने आपको पार्ट बारह कंप्लीट करवा दिया था और आशा करती हूँ कि आपने भी पार्ट बारह कंप्लीट कर लिया होगा नोट में और स्वाध्याय पोथी में। तो बच्चों, आज जो हम पाठ पढ़ने वाले हैं वो है हमारा पाठ तेरह और उसका नाम है चुंबक द्वारा मनोरंजन और वो पेज नंबर है दो सौ पच्चीस पेज सॉरी बच्चों 125 नंबर, पेज नंबर 125 है। तो हमारा जिस पा, पाठ का नाम है चुंबक द्वारा मनोरंजन, यानी इस पाठ में आपको हम चुंबक से क्या क्या कर सकते हैं और चुंबक हमारे लिए किस प्रकार मनोरंजन का साधन बन सकता है और चुंबक से किस प्रकार का सहायक हमें करता है और किस प्रकार से हमारे जीवन में वो उपयोगी होता है, उसके बारे में हम इस पाठ में बच्चों पढ़ने वाले। ये पाठ मैं आपको पढ़ने जा रही बच्चों, आप ध्यान से सुनिएगा और जितना मैं पढ़ाऊंगी उतना आपको रिपीट करना है। तो बच्चों मैं पाठ पढ़ना स्टार्ट कर रही हूँ। पहल, पहेली तथा भुज ऐसे स्थान पर गए जहां अब शिष्ट यानी कूड़ा कबाड़ा कूड़ा कबाड़ा यानी पदार्थ के बड़े बड़े ढेर थे। कुछ प्रोत्साहित घटना घट रही थी। कूड़े के ढेर की ओर एक केजी जा रही थी। कहना केन बच्चों, केन जा रही थी। केन ने इस ढेर की ओर एक गुटके को नीचे किया, फिर वह गुटखा ऊपर उठने लगा। अनुमान कीजिए यह क्या होगा। बेकार पुराने लोहे की बहुत सारी टुकड़े गुटके के साथ चिपक कर केन के साथ जाने लगी। तो बच्चों तेरह, चित्र तेरह पॉइंट एक में इस तरह आपने देखा बच्चों कि बूझो और जो पहेली थे उन्होंने एक कूड़े कड़के के पास गए और वहां पे बड़ी एक घटना देखी कि उन्होंने एक कैन देखा। इस तरह से बच्चों कैन देखा और उसको उसके अंदर डाल के जब डाला तो इसके अंदर क्या बहुत सारे जो लोखंड की चीजें थे वो चिपक गई। कबाड़ के ढेर से लोहे के टुकड़े का चयन। उन्होंने कभी-कभी चुंबक के बारे में एक अति रोचक पुस्तक पढ़ी थी तथा तुरंत जान गए कि कैन की आवश्यकता ही एक चुंबक जुड़ा था जो कबाड़ से लोहे लोहा चुन रहा था। तो बच्चों उन्हें पता चल गया कि इस, यह किस प्रकार हो रहा है, क्योंकि उन्होंने चुंबक के बारे में पढ़ा था और उन्हें पता चल गया कि ये चुंबक ही ये कार्य कर रहा है कि कैन में क्या लगा हुआ था, एक चुंबक का जुड़ा हुआ था जिससे वह लोहा चिपक रहा था। आपस आपस से कुछ लोगों ने चुंबक अवश्य देखा होगा तथा उसे खेलकर आनंद भी उठाया होगा। क्या आपने चिपकू यानी स्टिकर देखा है जो लोहे की सतह जैसे अलमारी या रेफ्रिजरेटर के दरवाजे से चिपका जाता है? कुछ फैनी धारकों यानी होल्डरों में पिन होल्डरों से चिपके देखते हैं। कुछ पेंसिल बॉक्स में ताले की आवश्यकता के आवश्यकता के बिना भी जब हम ढक्कन बंद करते हैं तो यह कसकर बंद हो जाती है। जैसे चिपकू पिन धारकों तथा पेंसिल बॉक्स में चुंबक लगे होते हैं, जो चित्र 12.3 में 12.2 13.2 में है बच्चों। तो हमने देखा है कि कुछ हमारे पास साधन होते हैं, जैसे फ्रिज होता है, फ्रिज का दरवाज़ा हम जैसे खोल के बंद करते हैं वो तुरंत चिपक जाता है, यानी इसके अंदर चुंबक होता है। हमारे पास कितने बच्चों के पास ऐसे पेंसिल बॉक्स होते हैं जैसे बंद करने से वो तुरंत चिपक जाता है और इस तरह का भी साधन हमने देखा है। कुछ सामान्य वस्तु जिसमें चुंबक होती है, यानी आपके पास इसमें से कोई भी वस्तु है तो उसमें छिपे चुंबक को खोजने का प्रयत्न कीजिए। तो चुंबक तो चुंबक कैसे खो, खोजा गया? अब बच्चों हम चुंबक कैसे मिला, उस किस प्रकार से हमारे सामने आया, उसे किस प्रकार खोजा गया, उसके बारे में पढ़ेंगे। कहते हैं कि प्राचीन यूनान में एक गुड़रिया रहती थी, उसका नाम मैगनीस था। वह अपने भेड़ तथा बकरियों के झुंड के पास के पहाड़ों पर चरने के लिए ले जाया जाता था। भेड़ पर नियंत्रण के लिए वह अपने साथ एक छड़ी रखती थी। भेड़ के एक सिरे पर लोहे की टोपी छड़ी के एक सिरे पर लोहे की टोपी लगी होती थी। एक दिन पहाड़ पर एक चट्टान के ऊपर से एक छड़ को उठाने में वह बहुत ज़ोर लगाना पड़ा तो वह आश्चर्यचकित हुई। चट्टान छट छड़ को अपनी ओर आकर्षित करती। तो बच्चों, चुंबक कैसे खोजा गया? तो कहा जाता है कि एक यूनियन, एक गलेड़िया यानी भेड़ चलाने वाली थी और उसका नाम मैग्नीज था। वह भेड़ को झुंड को जब चराने जाती थी तो अपने साथ एक लोहे की छड़ रखती थी ताकि भेड़ अपने नियंत्रण में रहे। और वह छड़ रखती थी। छड़ के जो सिरा होता था उसके ऊपर एक लोहे की टोपी हुआ करती थी। एक दिन वह कहा चट्टान के ऊपर गई तो लोहे को छड़ को उठाने में उसे बहुत ज़ोर लगाने लगा। वह आश्चर्यचकित हो गई कि अरे बाप रे, ये क्या हुआ। तो जो चट्टान की छड़ थी उसके उसकी ओर वह छड़ जो थी वह चट्टान की ओर आकर्षित होने लगी। जैसे आपने चित्र में देखा, एक पहाड़ी की प्राकृतिक चुंबक तेरह पॉइंट तीन में प्रतीत हो रहा था। एक चट्टान एक प्राकृतिक चुंबक थी और उसे गड़ेड़िए की छड़ की ओर लोहे की टोपी को अपनी ओर आकर्षित कर लिया था। कहा जाता है कि इस प्रकार प्राकृतिक चुंबक की खोज हुई। तो बच्चों जी, वह एकदम ज़ोर से जब खींचने लगा तो उसे आश्चर्यचकित होने लगा और इस प्रकार से उसे पता चल गया कि यह एक चुंबक है। संभव गहरिए के नाम पर उस पत्थर को मेगी टाइनिट नाम दिया गया। मैग्नेटाइट में लोहा होता है। कुछ लोगों का विश्वास है कि वह मैग्नेटाइट मैग्नीशिया नामक स्थान पर सबसे पहले पाया गया था। जिन पदार्थों में लोहे को आकर्षित करने का गुण पाया जाता है, वह चुंबकीय कहलाता है। तो यहाँ पे कहा गया है बच्चों कि इस तरह से उसे संभव हो गया और उसके, उसका नाम के ऊपर से ही मैग्नेटाइट नाम रखा गया और वह लोहा मैग्नेटाइट में लोहा होता है। कुछ लोगों का तो विश्वास ऐसा हो गया कि मैग्नीशियन नामक स्थान पर सबसे पहले ही पाया गया था और उस पदार्थ को लोहे की ओर आकर्षित करने का गुण होता है, इसीलिए उसे चुंबक कहते हैं। लोग जब लोग तब तक जान चुके थे कि कुछ चट्टान में लोहे के टुकड़े को आकर्षित करने का गुण होता है। उन्होंने भी उन्होंने भी भी पाया कि चट्टान के इन छोटे-छोटे टुकड़ों में कुछ विशेष गुण होते हैं। प्राकृतिक रूप से मिलने वाले इस पदार्थ को उन्होंने चुंबक कहा। तो यहाँ पे बच्चों कहा गया है कि तब तक सबको पता चल गया था कि चट्टान में क्या थी, चट्टान में लोहे को आकर्षित करने का गुण होता है, क्योंकि चट्टान में चुंबक था और उन्होंने पाया कि चट्टान के छोटे-छोटे टुकड़े में कुछ बहुत विशेषता है। प्राकृतिक से मिलने वाले को हम प्राकृतिक रूप से मिलने वाले इसे हम चुंबक कहने लगे। तत्पश्चात लोहे के टुकड़े से चुंबक बनाने की विधि को आकर्षित हुआ। इसे कृत्रिम चुंबक कहते हैं। आजकल विभिन्न आकृतियों के कृत्रिम चुंबक बनाए जाते हैं। उदाहरण के लिए छड़ चुंबक, नाल चुंबक, बेलनाकार अथवा गोलत चुंबक। चित्र तेरह पॉइंट चार में ऐसे कुछ चुंबक दर्शाए गए हैं। तो बच्चों इस तरह से उसे प्राकृतिक चुंबक के रूप में कहा जाए, जो अपनी ओर आकर्षित करने लगा उसे हम प्राकृतिक चुंबक कहने लगे। और आजकल के समय में तो हमारे पास अनेक प्रकार के आकृतिक वाले इस तरह से बच्चों ये आपने चित्र में देखा, यहाँ पे आपको विभिन्न आकार के चुंबक दिखाए गए हैं। एक बेलनाकार, ये जो आप चित्र में देख रहे हैं बच्चों वो विभिन्न प्रकार के चुंबक है। जैसे ये आ, हो गया ये छड़ चुंबक, बेलनाकार चुंबक, जो जो हमने यहाँ पे पढ़ा वो सारे चुंबक यहाँ पे दर्शाए गए हैं। अब आगे है क्रियाकलाप नंबर एक। प्लास्टिक अथवा कागज का एक प्याला लीजिए, इसमें एक स्टैंड पर सी केंजे यानी क्लिप की सहायता से कस दीजिए, जैसे कि चित्र तेरह पॉइंट पाँच में दर्शाया गया है। इसके बारे में बताया गया है बच्चों, दर्शाया गया है। प्याले के अंदर एक चुंबक रखिए तथा इसे कागज से ढक दीजिए जिससे कि चुंबक दिखाई न दे। लोहे के बने एक क्लिप को एक धागे से बांधिए, धागे के दूसरे सिरे को स्टैंड के आधार पर आधार के साथ बांध दीजिए। ध्यान रखिए, ध्यान रखिए धागे की लंबाई को प्लिय यानी छोटा रह, रखना यहाँ एक युक्ति है। क्लिप को प्याले के आधार से समीप लाइए। क्लिप बिना किसी सहारे के एक पतंग की भांति हवा हवा में रुक रहता है। तो बच्चों, यहाँ पे आपको एक स्टैंड रहना है और इस तरह से आपको ग्लास को बाँध देना है और इसके अंदर क्या रखना है? चुम्बक। और चुम्बक को ढाक देना है। क्यों ढाकना है? तो इस तरह से एक स्टैंड लेना है और स्टैंड के अंदर हमको इस तरह से ग्लास को रखने का है ताकि वो ग्लास ऊपर रहे और फिर अंदर एक क्या करना है, चुम्बक डाल देना है। चुम्बक को हमको ऊपर से ढक्कन ढक देना है ताकि वो चुम्बक दिखाए ना दे। फिर स्टैंड के नीचे क्या करना है, एक पिन रख देना है। पिन रखने के बाद हमें वो पिन इस तरह से रखनी है ताकि वो चुंबक के संपर्क में हो। तो वो पिन जैसे ही हम रखेंगे वो पिन ऊपर उड़ जाएगी और हमें लगेगा कि ये जादू से ये पिन उड़ रही है। तो इस तरह से बच्चों हमें क्रियाकलाप करना है और जब ये चुंबक उठेगी तो हमें लगेगा कि यह पतंग के ज़रिए जिस तरह से हवा में पतंग उड़ती है उस तरह से ये चुम ये पिन भी उड़ रही है। तो नीचे लिखा है ना बच्चों की चित्र तेरह पॉइंट पांच चुंबक का प्रभाव हवा में लटकी पेपर क्लिप। जो पेपर में हम क्लिप लगाते हैं वो वही क्लिप है बच्चों यहाँ पे। पहले हम यहाँ नीचे रखेंगे, जैसे ही हमने चुंबक अंदर डाला वैसे ही ये पिन ऊपर की ओर लटकने लगेगी। तो यही आपका क्रियाकलाप था। तो बच्चों आज हमने पाठ तेरह विज्ञान में पाठ तेरह हमने पढ़ा। आज मैंने विज्ञान में आपको पेज नंबर एक सौ दो एक सौ पच्चीस और पेज नंबर 126 पढ़ाया है। तो आपका घर काम यही है कि आपको ये दोनों पेज पाठ तेरह के पढ़ने हैं और पाठ तेरह के प्रश्न उत्तर आपको स्वाध्याय पोथी में और नोट में लिखना शुरू कर देना है। तो आपका घर काम यही है और घर काम पूर्ण रूप से पूरा करना है। धन्यवाद।